तो आज की वीडियो पर हम लोग बात करेंगे कि आप अपने Facebook के password को अगर भूल चुके हो तो आप अपने Facebook के password को कैसे पता करोगे और दोस्तो चेंज करने को option ने मिला है तो आप कैसे change करोगे पुराना password को कैसे पता करने हो 100% मैं guarantee देता हूँ अगर इस वीडियो को आप आर कर दीजो चैनल पहले पर बिजिट किया तो सब्सक्राइब कर दीगा चैनल को सब्सक्राइब कर करके वीडियो को लाइक कर दीजेगा तो दोस्तों Facebook के password को पता करना है तो सबसे फेस्ट बूं को पर नहीं है चलो बताते है श्टेप बाइश्ट तो ध्यान से देखना तो जैसे Facebook open कर लेते हो तो दोस्तो Facebook open करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर एक option मिलेगा three dot यह देखें यह देगे right corner three dot मिलना है simply आपको इस right corner three dot पर tap कर देना है या profile आओगा option भी मिलेगा जैसे three dot दोस्तों थोड़ा सब उठीन करना है जैसे सोच थोड़ा ऊपर करते हो यहाँ पर आपको option setting and privacy Instagram पर setting & privacy फेजबूक के भी SAY वीं प्रेविसी हो चुकी है तो तो यह पर आपको करना क्या है सब्सक्राइब कर देना है जैसे setting and privacy mid आपको संदल कर देना है तो किलिक कर देते हैं अपके सामने नए अपसेंटरने अप्सेंटर चैर सेंट्रस देंभ दूसके यहां पर नीचे लिखा रहाएगा यह और सामने option मिलीगा चेंज पासवर्ट कर देना है जैसे आपको प्रोफाइल पर पर अपने विजिट कर लेना है यहँए दोस्तों ही स्टेफ बाइब JUST की आजाने और मुबाइल में यहां पर जीएं में जी 吐लावी ओपण करते लेकि तो आपके सब्सक्राइब करने हैं आपको पार और दोस्तों यहां से आपको चले जाना है सकेॉरिटी पर हुआ इस पास्ट्रूर आडगर दे लिए पिर करें। तो आप को यहां पर सभी पासरण मील जैगा, तो आपको फेज़आगा इस्टाक्राम को मिल जागा, सभी आपका मिल जागा, तो सिंप्लिस आपको Facebook का लिए option पर click कर देना है अपने phone का lock डाल देना है तो आपके सामने आपके Facebook का password आजागा जितने भी Facebook में account सभी account का password मुझे मिल गया ठीक है अब दोस्तो आपको यहाँ से मिल जागा अगर दोस्तो by chance यहाँ पर आपको password नहीं मिलता है आपको अपने mobile number को यहाँ से सरेट कर लेना है तो यहाँ से continue कर देना है अब mobile के number पर दो OTP आएगा तो OTP डालने के पर दोस्तो आपको continue कर देना है जैसे दोस्तो आप OTP डाल दे तो आपको दोस्तो यहाँ पर option मिल जाएगा नया password बानेगा तो दोस्तों यहां से आप अपने Facebook का नए पासर बना सकते हैं दोस्तों दो तरीके बता दिया है आप दोनो तरीके सा पासर को पता कर सकते हो